Hey what's up guys, this is Sanjeev and welcome back to again my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको रिव्यू करके दिखाने वाला हूं दो ऐसे बिल्कुल नए लोन एप्लीकेशन जिनसे गाइस आपको मिल जाएगा बहुत ही कम डॉक्यूमेंट्स में बहुत ही जल्दी लोन। तो गाइस अगर आप बहुत सारे पुराने लोन एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई कर रहे हो, आपको लोन नहीं मिल रहा है, तो इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखना। ये दोनों बिल्कुल नए लोन एप्लीकेशन है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों फटाफट से इन दोनों नए लोन एप्लीकेशन का रिव्यू करके मैं आपको दिखा देता हूं। अगर आपको लोन चाहिए तो वीडियो पूरा आखिरी तक देखते रहिएगा। लोन लेने से पहले कुछ बातों का जरूर ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगर आप लोन का टाइम टू टाइम रिपेमेंट कर सकते हो, समय से लोन का ईएमआई चुका सकते हो, तभी लोन के लिए अप्लाई करना। सही में कोई इमरजेंसी होगा, आपको पैसों की ज़रूरत होगी, तभी लोन के लिए अप्लाई करना। और गाइस कोई भी लोन एप्लीकेशन आपको लोन देने से पहले एक भी रुपया मांगे प्रोसेसिंग फीस या फिर सिक्योरिटी मनी के नाम पर तो बिल्कुल मत देना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों फटाफट से मैं इन लोन एप्लीकेशंस का रिव्यू करके आपको दिखा देता हूं, इन दोनों लोन एप्लीकेशन का। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइज़ आज के इस वीडियो में मैं जिस सबसे पहले नए लोन एप्लीकेशन का रिव्यू करके आपको दिखाने वाला हूं वो एप्लीकेशन यही है। इसका नाम है lending plate personal loan app, ठीक है। Lending plate personal loan app. यहाँ पे आप देख लीजिए 4.4 की रेटिंग है, 50 के प्लस खाली अभी इस एप्लीकेशन के बस खाली डाउनलोड्स हैं। 4.4 की रेटिंग है, 50 के प्लस बस अभी इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं, पचास हज़ार प्लस, पचास हज़ार प्लस कम अभी डाउनलोड्स हैं। अभी कुछ भी डाउनलोड्स नहीं है क्योंकि बहुत नई एप्लीकेशन है, ठीक है। आप यहाँ से इसका सी ओ एल रिव्यूज़ करके रिव्यूज़ वगैरह पढ़ लेना, रेटिंग वगैरह देख लेना, देन आप लोन के लिए अप्लाई करना। नई लोन एप्लीकेशन है, ठीक है दोस्तों, बहुत ही कम इसीलिए अभी इसके डाउनलोड्स हैं। अब चलिए अब मैं इसका अबाउट सेक्शन आपको पढ़ के दिखा देता हूँ। ये नया लोन एप्लीकेशन में से पहला नया लोन एप्लीकेशन है, ठीक है। अभी दूसरा मैं आपको बताऊंगा। तो ये देख लीजिए दस हज़ार से लेके दो लाख रुपए तक का लोन दे देता है, मिनिमम दस हज़ार, मैक्सिमम दो लाख रुपए तक का, ठीक है। तीन महीना मिनिमम रिपेमेंट पीरियड बनाता है, पंद्रह महीना मैक्सिमम बनाता है। यहाँ पे गाइस प्रोसेसिंग फीस स्टार्ट होता है पाँच परसेंट से लेके दस परसेंट, ठीक है, ऑफ लोन अमाउंट, जितने का भी आपका लोन का अप्रूवल आएगा उतना उस हिसाब से पाँच से दस परसेंट प्रोसेसिंग फीस लगेगा, पाँच से दस परसेंट, ठीक है। रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे आप देख लीजिए पाँच परसेंट से लेके दस परसेंट है पर मंथ का, और APR annual percentage interest rate साठ परसेंट से लेके एक सौ बीस परसेंट है। ज़्यादा है interest rate guys, no doubt ज़्यादा इंटरेस्ट रेट है इस एप्लीकेशन का, बट अगर आपको बहुत ही ज़्यादा इमरजेंसी है तो आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो, क्या ही कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे गाइस देख लीजिए एलिजिबिलिटी की बात करें तो आप इंडियन सिटीजन होने चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आपका उम्र कम से कम इक्कीस साल होना चाहिए, आपका मंथली इनकम जो है आपकी सैलरी वो बीस हज़ार पर मंथ होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे गाइस आप देख लीजिए सैलरी क्रेडिट होना चाहिए आपके बैंक अकाउंट में, ठीक है, रेगुलर हर महीना, तभी आपको लोन मिलेगा। कम से कम तीन महीने का तो बैंक स्टेटमेंट देना पड़ेगा, तो तीन महीने का तो कम से कम आपको सैलरी आपका क्रेडिट होना ही चाहिए बैंक में जो भी आपका आता है।
ठीक है, यहाँ पे ई साइन करना है लोन एग्रीमेंट को, उसके बाद से कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, डायरेक्ट लोन आपका आपके बैंक में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। यहाँ पे इन्होंने एग्जांपल देके समझाया है कि भैया पच्चीस हज़ार का लोन लेते हो तो इंटरेस्ट रेट पाँच परसेंट पर मंथ का लगेगा, बारह महीने के लिए लोन मिलेगा, प्रोसेसिंग फ़ीस इतना लगेगा, इतना आपके बैंक में डिस्बर्स किया जाएगा, इतना ईएमआई आएगा, इतना आपको हर महीना ईएमआई चुकाना पड़ेगा और इतना प्रोसेसिंग फ़ीस, इतना जीएसटी लगेगा, ये सब कुछ दिया हुआ है, इतना आपको टोटल रिपेमेंट करना है। ये पूरा एग्जांपल वगैरह आप पढ़ सकते हो। ई साइन करना पड़ेगा, आधार कार्ड में जो नंबर रजिस्टर्ड है आधार कार्ड डालना, आधार कार्ड नंबर डालना, जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी आएगा, डाल के ई साइन कर लेना। ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पे इन्होंने एग्जाम्पल देके समझाया है, अगर कोई भी दिक्कत हो तो आप देख सकते हो, पूरा पढ़ सकते हो अबाउट सेक्शन इनका। यहाँ पे इनका मेल है और कॉन्टैक्ट नंबर है, तो कोई भी दिक्कत है तो आप कॉन्टैक्ट वगैरह कर सकते हो। एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है, सारे बड़े सिटीज़ में लोन देती होगी, पक्का देती होगी, बट एक बार आप चेक कर लेना आपके सिटी में लोन देती है कि नहीं देती है। Aadhaar card, PAN card, selfie लगता है और बहुत लगेगा तो एक बैंक स्टेटमेंट भी आपसे मांगा जाएगा, तीन महीने का या तो छः महीने का। ठीक है, ऐप परमिशन की बात करें तो यहाँ पे देख लीजिए कैमरा, लोकेशन, स्टोरेज, अदर, मतलब परमिशन आपसे ले रहा है सब कुछ का। ठीक है, तो अगर आप लोन चुका पाते हो तभी लोन के लिए अप्लाई करना। लेकिन यहाँ पे देख लीजिएगा इसमें आपको बता दूँ कहीं भी कॉन्टैक्ट का परमिशन आपसे नहीं लिया गया है, ये अच्छी बात है। एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन की ये खासियत होती है। ठीक है, तो यहाँ पे आप रुक जाइए, मैं आपको दिखाता हूँ इसका रिलीज़ डेट कब ये एप्लीकेशन लॉन्च हुआ है। तो 30 सितंबर 2022, 30 सितंबर 2022 मतलब सितंबर अक्टूबर, अभी अक्टूबर चल रहा है, मतलब पिछले महीने ही लॉन्च हुआ है 30 सितंबर 2022 को। अब इससे नया एप्लीकेशन बताइए मैं कहाँ से आप सभी लोगों के लिए लेके आऊँ, पिछले महीने का एप्लीकेशन है अभी ये, तो बहुत नया एप्लीकेशन है। अगर आपको लोन फिर भी ना मिले तो इसमें मेरी गलती नहीं है भाई, मैं तो आपके लिए ढूंढ ढूंढ के बढ़िया बढ़िया नया नया एप्लीकेशन लेके आ ही रहा हूँ। अब चलिए दूसरा नया लोन एप्लीकेशन का भी मैं आपको नाम बता देता हूँ, साथ में रिव्यू करके दिखा देता हूँ। तो चलिए दोस्तों उसके बारे में भी जान लेते हैं। सो गाइस, हमारा जो दूसरा लोन एप्लीकेशन है वो यही है, L T cash instant loans. ठीक है, L T cash instant loans 2.1 की रेटिंग है और 5 के प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। 2.1 की रेटिंग है, 5 के बस खाली अभी इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं, क्योंकि ये भी काफ़ी नई लोन एप्लीकेशन है। यहाँ से इसका भी आप सी एल रिव्यूज़ करके रिव्यूज़ वगैरह पढ़ सकते हो, रेटिंग वगैरह देख सकते हो, देन आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। चलिए अब मैं इसका अबाउट सेक्शन आपको पढ़ के पूरा प्रॉपर डिटेल शेयर कर देता हूँ अबाउट सेक्शन का। तो गाइस सबसे पहले चलिए इसका अबाउट सेक्शन ओपन करते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए ये एप्लीकेशन बहुत ही बढ़िया है, एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन ये भी है। आपको मैक्सिमम पचास हज़ार रुपये तक का लोन मिल जाएगा, इंटरेस्ट रेट चौबीस परसेंट पर एनम का लगेगा, मिनिमम टेन्योर तीन महीना, मैक्सिमम छः महीना बनाएगा। डिसबर्स आपके बैंक में चौबीस घंटे के अंदर अंदर पैसा कर दिया जाता है अगर आपका लोन का अप्रूवल आता है तो।
हंड्रेड परसेंट डिजिटल प्रोसेस है, नो डॉक्यूमेंट अपलोड, मतलब कोई भी डॉक्यूमेंट वगैरह यहाँ पे ज़रूरत नहीं है ज़्यादा कुछ, ठीक है। यहाँ पे मिनिमम INCOME PROOF, आपका मिनिमम इनकम यहाँ पे कम से कम तीस हज़ार पर मंथ होना चाहिए। नो प्री क्लोजर चार्जेस, कोई भी प्री क्लोजर चार्जेस नहीं है। नो सिक्योरिटी डिपॉजिट, कोई भी सिक्योरिटी डिपॉजिट नहीं है। यहाँ पे इन्होंने एग्जांपल देके समझाया है कि अगर आपको पचास हज़ार का लोन मिलता है तो छः महीने के लिए मिलेगा। इंटरेस्ट रेट पर एनम का चौबीस परसेंट रहेगा, ई एम आई इतना आएगा, इतना आपके बैंक में डिसबर्स किया जाएगा, इतना जी एस टी लगेगा, इतना प्रोसेसिंग फीस लगेगा, इतना आपका हर महीना ई एम आई आएगा, ठीक है, इतना आपको टोटल रिपेमेंट करना है। तो ये पूरा एग्जाम्पल वगैरह आप पढ़ लेना, देन आप लोन के लिए अप्लाई करना। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है किन किन सिटीज़ में ये एप्लीकेशन लोन देता है, तो पुणे, मुंबई, बेंगलोर, चेन्नई, दिल्ली, एनसीआर, ठीक है, रायपुर, भोपाल, अहमदाबाद, बड़ोदरा, ठीक है, जयपुर, ये आप और भी बहुत सारे सिटीज़ हैं, पूरा पढ़ लेना है अबाउट सेक्शन। अगर इनमें आपका सिटी होगा तो डेफिनेटली लोन के लिए आप अप्लाई कर सकते हो, नहीं होगा फिर भी आप लोन के लिए अप्लाई करके चेक कर लेना, क्या पता आपके सिटी में अब ये लोन देने लगा देने लगा हो और एप्लीकेशन वाले अपने अबाउट सेक्शन में अभी अपडेट ना किए हों, ठीक है, तो एक बार चेक कर लेना। बाकी N B F C registered application ये भी है, तो सारे बड़े सिटीज़ में लोन देता ही होगा। Aadhaar card, PAN card, selfie से आपको लोन मिल जाता है और बहुत ही ज़्यादा कम चांस है कि आपको यहाँ पे बैंक स्टेटमेंट भी देना पड़े, बट कुछ केसेस में मांगता है बैंक स्टेटमेंट ये एप्लीकेशन, ठीक है। यहाँ पे इनका मेल है, कॉन्टैक्ट नंबर है, कोई भी दिक्कत है आप इनसे संपर्क करना। ऐप परमिशन की बात करें इस एप्लीकेशन की तो camera, contact, location, microphone, storage, other सबका परमिशन ले लेता है। कॉन्टैक्ट्स का भी ये परमिशन ले रहा है भाई, तो भाई देख लेना, लोन चुका पाना तभी लोन के लिए अप्लाई करना, अदरवाइज बिल्कुल भी लोन मत लेना। अब देखते हैं इसका रिलीज डेट, तो भाई बताओ 12 सितंबर 2022, पिछले महीने का ये भी है, सितंबर पिछले महीने में था, इस महीने में अक्टूबर है, तो भाई पिछले महीने का ही ये भी एप्लीकेशन है। अब इससे नया नया लोन एप्लीकेशन मैं कहाँ से लाऊं, और नया लोन एप्लीकेशन आपको चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, बढ़िया बढ़िया और लोन एप्लीकेशन लाऊंगा आपके लिए, ठीक है। गाइज मैं आपको बता दूं, मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर आपको इन दोनों लोन एप्लीकेशन से लोन ना मिले तो एक बहुत ही बेहतरीन लोन एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा जिसका नाम है ट्रू बैलेंस। ट्रू बैलेंस में आपको दो तरीके के लोन मिलते हैं, एक लेवल अप लोन, एक कैश लोन। अगर आप कैश लोन लोगे तो हो सकता है वहाँ पर आपको बैंक स्टेटमेंट देना पड़े, क्योंकि ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन आपको स्टार्टिंग में ही कैश लोन ज़्यादा ऑफर करता है, दैट्स वाई आपसे बैंक स्टेटमेंट लेता है। तो गाइज अगर आपके पास बैंक स्टेटमेंट है तो आप कैश लोन ले सकते हो, अगर आपके पास बैंक स्टेटमेंट नहीं है तो ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हो और सिर्फ अपने आधार कार्ड, पैन कार्ड से ही ले सकते हो लेवल अप लोन, ठीक है। आधार कार्ड, पैन कार्ड लगेगा और आपको लेवल अप लोन मिल जाएगा, ठीक है। हालांकि स्टार्टिंग में कम मिलेगा, लेकिन जैसे जैसे आप लोन का रिपेमेंट करते जाओगे आपका लेवल बढ़ता जाएगा। टोटल ग्यारह लेवल होते हैं, जैसे ही आप ग्यारहवें लेवल पे पहुंचोगे मैक्सिमम एक लाख रुपए तक का मिल जाएगा लोन आपको, ठीक है गाइस। तो अगर गाइस आपके पास नहीं है बैंक स्टेटमेंट तो आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के दिए गए लिंक से ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो और मिनटों में लेवल अप लोन ले सकते हो। थोड़ा आपका सिबिल स्कोर कम रहेगा, थोड़ा बहुत ख़राब रहेगा, फिर भी आपको लेवल अप लोन मिल जाएगा। हालांकि ज़्यादा सिबिल कम रहेगा, ज़्यादा ख़राब रहेगा तो लोन नहीं मिलेगा, थोड़ा बहुत कम रहेगा, थोड़ा बहुत ख़राब रहेगा तो आपको डेफिनेटली लोन मिल जाएगा।
ठीक है। तो गाइज लिंक है मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन का डाउनलोड करो, लोन के लिए अप्लाई करो। अगर आपको लोन चाहिए तो ट्रू बैलेंस से आप ले सकते हो, ठीक है। बाकी गाइज मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे गाइज अगर आपको लोन नहीं मिलता इन दोनों नए लोन एप्लीकेशन से, ठीक है, तो आप एक बार ट्राई करना कि जो भी आप अपना सब कुछ डिटेल भरे हो वो सही सही भरे हो कि नहीं भरे हो। सही में जितना इनकम हो उतना ही भरना, सब कुछ सही सही भरना, आपको डेफिनेटली लोन मिल जाएगा। ओके, तो गाइज यही था आज के इस वीडियो में। बाकी मैं आपको बता दूं ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन जिसका लिंक मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, उसका थोड़ा सा इंटरेस्ट रेट ज़्यादा है, बट गाइज आपको मिनटों में लोन दे देता है। तो यही कुछ थे भाई लोन एप्लीकेशन। अगर आपको लोन चाहिए तो ले सकते हो, डेफिनेटली गो फॉर इट, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बाकी मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल ही जाएगा ट्रू बैलेंस का, अगर कोई लोन ना दे तो उससे आप ले सकते हो। बाकी यही था आज के इस वीडियो में, चलिए मिलते हैं किसी और नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम भाई लोग।